असलाम लेकुम नाजरीन नाजरीन मैं अग्रेद नाम रिशन बात कर रहा हूं जिए आज मैं आप लोगों को जो है ना कपास में घुला भी सुन दी बहुत ज़्यादा लगी है और मैं आपको दिखाता हूं कि उसकी हम शेनाफ कैसे कर सकते हैं और उसका मुकमल कंट्रोल कैस कर सकते हैं कि क्योंकि जो है वह कैसा आया है कि हम उसकी शनाफ कैसे कर सकते हैं कि इस से हम घुलाब ही सुंडि क्यों कहते हैं क्योंकि इसका लग हो जाती है ईसका डूना बहुता है इसलिए हम उरिजिनल कर्range ना वो यावस बात है तो इसलिए हम उसे घुलाबवी- conflict करकने जो यहां 7 जाते हैं मोई उपर से कमर या जाता है यह यह को ए सब्सक्राइन है लेकाई इसके बीटिए दोसे तो इसे मुलूम होता है कि इसके इंतर जो है ना जरूरी मजूद होगी दूसरा यह फूल्ड हुआ है यह आप लोगे सामने यह आपको ओपन करके दिखाते हैं यह आप लोगे सामने जो है ओपन करें यह देखें जी अधि जो आपको अंधर अजय वह फूल को जह भी आपको कहा रही है यह चैसे लिए ऊन्टिट पूल को जंने बखांगा रही है यह देखेंगा लिए फूल को बड़े मज़र सका रही है यह आप क्योंकि पूल में है तो यह कंड्रूल यह जाएगी लेकिन जाब यह तिन्डे में जाती है तो फिर इसका कंट्रोल करना बड़ा मुश्किल हो जाता है तो इसलिए आप फ्लावरिंग स्टेज पर ही इसे कंट्रोल करें और इसका जो कंट्रोल मुकमल वह भी मैं आपको बताता हूं एक और फूल में आप दिखाने लगा हूं जी वह आप मैं दिखा रहा हूं कि एक यह वाला जी है यह देखें जी एक और फूल है इसके अंजर जेखें बड़ा भी चाल पिर रही है जिए मज़े से तो आप इसका जो शुनाद कर सकते हैं जैसे ही कर सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया के वह फूल जो हो इसके ऊपर जो है ना वह इसके पड़े होंगे और इसकी जो मुकमल कंट्रोल है वह है जी प्रो एकसेज आप करें इंशाला बीस बाइस लिन उसका रिजाल्ट है और यह लश्क्री जो गुला भी सुन दिए जे मुकमल तोर पर जो है ना कॉंट्रोल हो जाएगे अगर तो इसलिए आप इससे लाजमी कंट्रोल करें नहीं तो आपका बहुत ज्यादा जाना वह लाज हो जाएगा आपके जिनना जरीन जजाक अल्हा शुक्रिया वस्लाम